एक face mask slash face scrub जो कि आपके चहरे पर मौझूद किसी भी प्रकार के deposition को चाहे वो कितना ही जिद्धी black head या white head हो इसको remove करता है इस mask के preparation में वो magic नहीं बलकि इसके application में है तो जब मैं application explain करूँ तो please ध्यान से सुनिएगा इसमें आपको लेना है एक चमच rice flour यानी की चावल काटा एक चमच बहुत ही fine powdered coffee नहीं है तो granulated भी आप ले सकते हैं just don't worry हम इसको workable बना देंगे इसमें आपको लेना है बहुत ही थोड़ा सा raw milk अगर raw milk नहीं है तो आप जैसा भी milk available है वो यहाँ पर ले लीजिए और इसको अच्छे से मिला लीजिए मैंने यहाँ पर थोड़ा सा ज्यादा milk ले लिया था तो मुझे rice flour और add करना पड़ा आप जितना मैं बता रही हूँ आप समझ रहे हैं तो कितना भी fine या कितना भी बारीग पिसा हो आपकी topmost layer को रगड सकता है barrier को बहुत जादा नुकसान पहुंचा सकता है इसलिए भिगा के रखेंगे ताकि थोड़ा softer हो जाए जब यह ready हो जाए आप इसमें rose water आड़ कर सकते हैं आप इसमें glycerine आड़ कर सकते हैं तो आपका जो application है वो बहुत ही comfortable हो जाता है और किसी भी प्रकार की रगडा रगडी जो की possible है वो नहीं होती है तो यह आप यहाँ पर मिला लेंगे अगर आपको ऐसे शक्स है जिनकी skin बहुत dry है आप यहाँ पर coconut oil भी आड़ कर सकते हैं अगर आपको बहुत जाद आकनेज रहते हैं आप यहाँ पर turmeric आड़ कर सकते हैं तो यह सारे विकल्प हैं जो मैंने आपको बताए हैं बाकी as it is जैसा मैंने दिखाया है preparation यह हमारा base face mask slash face scrub बनकर ready हो चुका है जब यह ready हो तब आप इसमें गलिसरीन डालें ताकि वो softness इनो immediate हो और आपको वो feel हो जब मत दूलेगा